नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्रों में मोबाइल क्लास की होगी शुरुआत, एलईडी स्क्रीन पर बच्चे करेंगे पढ़ाई। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक द्वारा प्रस्तावित फरवरी माह में ली जाने वाली आठवीं, दसवीं बोर्ड और बारहवीं की परीक्षा के साथ कक्षा एक से सातवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए दूर दराज के ग्रामीण इलाकों में मोबाइल कक्षा संचालित की जाएगी। बता दें, इसके लिए छोटे वाहनों पर एलईडी स्क्रीन लगाकर कक्षा संचालित करने और विद्यार्थियों के परीक्षा की तैयारी कराने का निर्देश Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमार पासी ने डीसी को दिया है। बता दें, एलईडी स्क्रीन पर पठनीय सामग्रियों को प्रदर्शित करने और शैक्षणिक गतिविधियों के संचालन के लिए शिक्षक, अभिभावक, विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्य और स्वयं सेवकों तथा विभिन्न स्वयंसेवी संगठनों की मदद लेने को कहा है। ऐसे में हमें आप बताएं कि मोबाइल क्लास से बच्चों को कितना लाभ होगा या बच्चे लाभ नहीं उठा पाएंगे, मोबाइल क्लास ही सही होगा या फिर स्कूल को खोल देना चाहिए। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Jharkhand में 8 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचेगा पारा। Jharkhand के लोगों को अभी ठंड से राहत नहीं मिलने वाली है। बता दें, राज्य के कई जिलों में न्यूनतम पारा 8 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचेगा। वहीं 22 जनवरी से ही राज्य के कई हिस्सों में बारिश होगी, जो अगले दिन भी जारी रहेगा। मौसम विभाग ने 24 जनवरी को सुबह में कोहरा या धुंध के बाद दोपहर में आंशिक तौर पर बादल छाए रहने की संभावना भी जताई है। मौसम विभाग के अनुसार राज्यवासियों को ठंड से अभी कोई राहत नहीं मिलने वाली है। सुबह में कोहरा या धुंध भी खूब रहेगा। राज्य के कई जिलों में कुहासा और तेज हवा चलने से ठंड बढ़ गई है। बता दें, राजधानी Ranchi में भी ठंड बढ़ गई है। उन्नीस जनवरी से इक्कीस जनवरी तक राज्य में सुबह में कोहरा या धुंध रहने का ठंड का मुख्य कारण होगा। जैक अध्यक्ष व उपाध्यक्ष नियुक्ति की अधिसूचना जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो और उपाध्यक्ष विनोद सिंह की नियुक्ति की अधिसूचना मंगलवार को जारी कर दी गई है। आपको बता दें कि करीब एक माह पहले शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अपने आवास पर प्रेस वार्ता कर इनके नामों की घोषणा की थी। बता दें, Ranchi विश्वविद्यालय के गणित विभाग के सेवानिवृत्त प्रोफेसर डॉक्टर अनिल कुमार महतो को जैक का अध्यक्ष और केसीबी कॉलेज बेड़ो के प्रभारी प्राचार्य विनोद सिंह को जैक का उपाध्यक्ष बनाया गया है। तेईस जनवरी को होने वाली नेतरहाट प्रवेश परीक्षा स्थगित। कोरोना संक्रमण को देखते हुए तेईस जनवरी को आयोजित होने वाली नेतरहाट प्रवेश परीक्षा अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी गई है। बता दें, लातेहार स्थित नेतरहाट आवासीय विद्यालय में कक्षा छः में नामांकन के लिए यह प्रवेश परीक्षा सभी प्रमंडल मुख्यालयों में आयोजित होने वाली थी।
विद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर संतोष कुमार सिंह ने परीक्षा स्थगित किए जाने की सूचना जारी करते हुए कहा कि परीक्षा संबंधित अपडेट सूचनाएँ विद्यालय की वेबसाइट या अखबारों के माध्यम से बाद में दी जाएगी। बता दें, कोरोना के कारण इस बार भी कक्षा छः में नामांकन के लिए एक ही परीक्षा आयोजित होनी थी। इसके लिए पाँच प्रमंडल मुख्यालयों में केंद्र बनाए गए थे। Jharkhand के थानों में अलग से होगा माल खाना प्रभारी। राज्य भर के थानों के माल खानों में अब अलग से प्रभारी होंगे। बता दें, राज्य पुलिस मुख्यालय में इस संबंध में सहमति बन गई है। जल्द ही राज्य पुलिस मुख्यालय इस पर आदेश जारी करेगा। मालखाना का प्रभार लंबित रहने के कारण कनीय अफसरों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। बता दें, पुलिसकर्मियों का वेतन तो रोक ही दिया जाता है, रिटायरमेंट के बाद ही पुलिसकर्मियों को पेंशन मिलने में समस्या आती है। बता दें कि दरोगा लालजी यादव खुदकुशी मामले के बाद Jharkhand पुलिस एसोसिएशन ने डीजीपी से मांग की थी कि थानेदारों को मालखाना के प्रभारी के तौर पर दरोगा रैंक के अधिकारी की अलग से पोस्टिंग होती है। स्कूल खोलने की मांग को लेकर सचिव को सौंपा ज्ञापन। Jharkhand Pradesh private school and children welfare association पासवा के जिला अध्यक्षों और पदाधिकारियों की ओर से सोमवार को सभी जिलों में उपायुक्त के माध्यम से मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया। बता दें, ज्ञापन के माध्यम से कोविड रोधी टीकाकरण अभियान को सफल बनाने और स्कूल खोलने की मांग की गई। वहीं प्रदेश पासवा के अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे, उपाध्यक्ष लाल किशोर नाथ शाहदेव ने शिक्षा विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा एवं स्कूल खोलने की मांग की। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएँ कि स्कूल खोलना सही निर्णय होगा या फिर हाल स्कूल को बंद रखना होगा। हमें आप अपना सुझाव अवश्य दें। सातवीं जेपीएससी मेंस परीक्षा पर रोक लगाने से Jharkhand हाई कोर्ट का इनकार। सातवीं जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण का लाभ देने को लेकर कुमार सरनेम ने Jharkhand हाई कोर्ट में रिट याचिका दायर की है। इसकी सुनवाई मंगलवार को justice doctor S N Pathak की अदालत में हुई। अदालत ने प्रार्थी के अनुमान के आधार पर फ़िलहाल मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। बता दें, राज्य सरकार और जेपीएससी को छह सप्ताह के अंदर जवाब दायर करने का निर्देश दिया गया है। 26 जनवरी को सीएम Hemant dumka से पेट्रोल सब्सिडी योजना की करेंगे शुरुआत। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अपनी सरकार के दो साल पूरे होने के उपलक्ष्य में जिस पेट्रोल सब्सिडी योजना की घोषणा की थी, उसे Jharkhand की उपराजधानी dumka से गणतंत्र दिवस के दिन 26 जनवरी को लॉन्च किया जाएगा। बता दें, इसके तहत राज्य के 20 लाख दो पहिया रखने वाले राशन कार्डधारियों को पहले चरण में लाभ मिलेगा। इसके लिए उन्हें पेट्रोल सब्सिडी नामक मोबाइल ऐप के ज़रिए आवेदन कर रजिस्ट्रेशन कराना होगा। बता दें, Jharkhand सरकार द्वारा पेट्रोल सब्सिडी योजना राज्य के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून अथवा Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत राशन कार्डधारियों को दो पहिया वाहनों में उपयोग के लिए पेट्रोल में सब्सिडी दी जानी है।
Ranchi स्टेशन से एक साल में एक सौ उनसठ नाबालिग मुक्त। Ranchi रेलवे स्टेशन पर लोगों की सुरक्षा के लिए बयासी सीसीटीवी कैमरा काम कर रहा है। बता दें, बयासी कैमरों से मानव तस्करों की तलाश होती है। कोई भी ट्रेन आती है या फिर जाती है तो आरपीएफ के जवान बयासी कैमरों की मदद से मानव तस्करों को खोजने का काम करते हैं। बता दें, कैमरों की मदद से कई मानव तस्करों को पकड़ा गया है। Ranchi आरपीएफ के द्वारा वर्ष 2021 में एक सौ उनसठ नाबालिगों को रेस्क्यू किया गया। इसमें 106 लड़के और तिरपन बच्चियां शामिल हैं। Jharkhand में सोमवार को चौबीस सौ निन्यानवे नए केस मिले, जबकि बयालीस सौ छियासठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं Jharkhand में सोमवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या उनतीस हज़ार नौ सौ सतहत्तर है। भारत में दो लाख इकसठ हज़ार एक सौ तीन नए केस मिले हैं, जबकि एक लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ उन्नीस मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या अठारह लाख तीस हज़ार चार सौ सात है। Jharkhand में ट्रेन से लेकर फ्लाइट की सैकड़ों टिकटें कैंसिल। कोरोना के बढ़ते मामलों के कारण अब हवाई यात्रा में यात्रियों की संख्या में काफ़ी गिरावट आई है। बता दें, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से पंद्रह विमान उड़ान भर रहे हैं, जो रोजाना पचहत्तर सौ यात्री सफर कर रहे थे, मगर अब तीन हज़ार यात्री ही सफर कर रहे हैं। ऐसे में विमान कंपनियों की हालत खराब है। अब इन फ्लाइट को यात्री नहीं मिल रहे हैं। कई एयरपोर्ट से विमान उड़ान भरना कम कर दिया है। वहीं कुछ शहरों से विमान उड़ान भरने का काम कर दिया है। कंपनियों फ्लाइट को रद्द करना भी शुरू कर दी है। कोडरमा में 50 फीसदी किशोरों का लगा पहला डोज। कोडरमा जिले में 15 से 18 वर्ष आयु के किशोरों के लिए चल रहे टीकाकरण अभियान में पूरे उत्साह के साथ शामिल हो रहे हैं। बता दें, मंगलवार को विभिन्न सेशन साइटों में 15 प्लस के चौंसठ सौ तीन किशोरों ने कोवैक्सीन का पहला टीका लिया। बता दें, डोमचांच में सत्रह सौ बावन किशोरों ने कोविड का टीका लिया है। टीकाकरण के नोडल पदाधिकारी डॉक्टर अभय भूषण ने बताया कि पूरे जिले में अब तक 15 प्लस के 50 प्रतिशत किशोरों को कोविड का पहला डोज दिया जा चुका है। 27 जनवरी से गुमला के शहरी स्वास्थ्य कर्मियों ने दी हड़ताल की चेतावनी। गुमला शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के स्वास्थ्य कर्मियों को पिछले पाँच महीने से मानदेय नहीं मिला है, जिससे सहियाओं और बीटीटी के समक्ष आर्थिक संकट उत्पन्न हो गई है। बता दें, सहियाओं ने स्वास्थ्य विभाग को अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि अगर 26 जनवरी से पहले बकाया मानदेय का भुगतान नहीं होता है तो 27 जनवरी से सभी शहरी स्वास्थ्य कर्मचारी हड़ताल पर चले जाएंगे। अफ्रीका के माली में फंसे Jharkhand के मजदूर की वतन वापसी प्रक्रिया शुरू। गिरिडीह जिले के बगोदर समेत अन्य जगहों के अफ्रीकी देश माली में मजदूरों की वतन वापसी की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें, माली में फंसे मजदूरों का मामला विदेश मंत्री तक पहुंचने के बाद उन्हें वतन वापसी सुरक्षित लाए जाने का रास्ता साफ होता दिख रहा है। इसको लेकर वहां पर फंसे मजदूरों ने भारतीय दूतावास लाए जाए की सूचना सोशल मीडिया पर शेयर की है। भारतीय दूतावास से इन मजदूरों को वतन वापसी की प्रक्रिया की जाएगी, जिससे उनके घर वापसी की उम्मीद काफ़ी बढ़ गई है।
नाबालिग के साथ लोहरदगा के भंडरा में छह युवकों ने किया सामूहिक दुष्कर्म। लोहरदगा जिले के भंडरा थाना क्षेत्र में एक आदिवासी नाबालिग लड़की के साथ छह युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। बता दें, घटना सोमवार देर रात की है। इस संबंध में पीड़िता के परिजनों ने भंडरा थाना में मामला दर्ज कराया है। इस मामले में पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। वहीं अन्य तीन की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। घटना के संबंध में बताया गया कि पीड़िता भंडरा से अपने गांव धाना मुंजी जा रही थी। इसी क्रम में बलसोता सरना टोली के पास छह युवकों ने उसे पकड़कर केला के झुंड के पास ले जाकर दुष्कर्म किया। खूंटी के बाजारों में मिल रहे नकली सॉस और आटा। खूंटी शहर के बाजार टांड स्थित प्रतिष्ठित दुकानदार रामचंद्र साव उर्फ रामा साव के यहां नकली खाद्य पदार्थ की बिक्री की जा रही थी। इसकी सूचना मिलने पर मंगलवार को एसडीओ सैयद रियाज अहमद के निर्देश पर खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी प्रकाश चंद्र गुग्गी ने छापेमारी किया, जिसमें काफ़ी संख्या में नकली टमाटर और चिली सॉस पाया गया। बता दें, सॉस के बोतल में किसी प्रकार की जानकारी नहीं थी। एफएसओ के निर्देश पर लगभग 20 पेटी नकली सॉस को नष्ट कर दिया गया। सरकारी कर्मचारियों को गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए खर्च देगी Jharkhand सरकार। Jharkhand में सरकारी पदाधिकारियों और कर्मचारियों को दिल, लीवर, किडनी आदि से संबंधित गंभीर बीमारियों के अस्पतालों में ओपीडी में इलाज के लिए भी प्रतिपूर्ति राशि मिलेगी। बता दें, पहले इसका लाभ बीमा के माध्यम से सरकारी पदाधिकारियों और कर्मचारियों को दिलाने का निर्णय लिया गया था, लेकिन अब बीमा कंपनी के चयन होने तक स्वास्थ्य विभाग द्वारा इसके लिए प्रतिपूर्ति राशि संबंधित पदाधिकारियों व कर्मियों को दी जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने इस संबंध में संकल्प जारी कर दिया है। बता दें, Jharkhand सरकार ने अपने सभी पदाधिकारियों और कर्मचारियों को चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए प्रतिपूर्ति राशि देने में आने वाली कठिनाइयों को देखते हुए अक्टूबर 2014 में प्रतिपूर्ति राशि देने के बजाय स्वास्थ्य बीमा कराने का निर्णय लिया था। जेवियर एप्टीट्यूड जेट 2022 का परिणाम जारी। देश के सर्वश्रेष्ठ निजी मैनेजमेंट स्कूल XLRI Jamshedpur समेत कई टॉप मैनेजमेंट संस्थानों में दाखिले के लिए आयोजित किए जाने वाले जेवियर एप्टीट्यूड टेस्ट जेट 2022 का परिणाम जारी कर दिया गया है। बता दें, 17 जनवरी की शाम को 2022 के नतीजे घोषित किए गए हैं। इसमें एक बार फिर जमशेदपुर के छात्रों ने प्रतिभा का लोहा मनवाया है। परिणामों के अनुसार लौह नगरी के साकेत सिंगसिया को निन्यानवे पॉइंट छः आठ परसेंटाइल अंक प्राप्त हुआ है। जेल में शराब पार्टी मामले में जेलर समेत चार निलंबित। गुमला मंडल कारा में गैंगस्टर सुजीत सिन्हा समेत अन्य अपराधियों की शराब पार्टी के मामले में बड़ी कार्रवाई हुई है। जेल आईजी मनोज कुमार ने एआईजी हामिद अख्तर व गुमला जिला प्रशासन की जांच रिपोर्ट के आधार पर गुमला के प्रभारी जेलर समेत चार जेल कर्मियों को निलंबित किया है। बता दें, मामले में मंडल कारा गुमला के कारा अधीक्षक के खिलाफ अलग से विभागीय कार्रवाई भी होगी। जेल आईजी के आदेश पर अनुबंध पर कक्षपाल के पद पर तैनात दो भूतपूर्व सैनिकों का अनुबंध समाप्त कर दिया गया है। Jharkhand में 24 घंटे में चार मरीजों की मौत, पच्चीस सौ चौदह नए केस मिले। Jharkhand में कोरोना संक्रमण की रफ्तार लगातार कम हो रही है, लेकिन अब भी सभी को सतर्क और सजग रहने की जरूरत है। बता दें, मंगलवार को राज्य सरकार की ओर से जारी किए गए कोरोना हेल्थ बुलेटिन के मुताबिक Jharkhand में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना संक्रमण के 2514 नए मामले सामने आए, जबकि इस दौरान कुल चार मरीजों की मौत भी हुई है। बता दें, 24 घंटे के अंदर मंगलवार को तीन हजार आठ सौ अंठानवे मरीज कोरोना मुक्त भी हुए हैं। Jharkhand के चार लाख चापानलों की जल्द होगी सैटेलाइट मैपिंग। राज्य के चार लाख से अधिक चापानल पेयजल विभाग की जल आपूर्ति योजनाओं व जल स्रोतों की सैटेलाइट से मैपिंग का काम फरवरी माह में शुरू होगा। बता दें, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने इसे लेकर दिसंबर से Ranchi, पश्चिमी व रामगढ़ जिले में पायलट प्रोजेक्ट योजना शुरू किया था। विभागीय अधिकारियों के अनुसार इस माह के अंदर प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा। इसके बाद राज्य के सभी जिलों में सैटेलाइट मैपिंग का काम शुरू होगा। बता दें, प्रदेश में जल सहिया के सहयोग से एक एक हैंडपंप का सर्वे कराया जाएगा। जल सहिया अपनी रिपोर्ट में बताएंगी कि हैंडपंप किस योजना के तहत लगाया गया और हैंडपंप की गहराई क्या है और मरम्मत कब कब हुई है। Jharkhand के किसान घर बैठे कर सकेंगे पशुधन स्कीम के लिए आवेदन। सीएम पशुधन स्कीम के लिए ऐप से आवेदन दिया जा सकेगा। बता दें, पशुपालन विभाग मोबाइल ऐप विकसित कर रहा है। इसे किसान स्कीम का लाभ लेने के लिए आवेदन कर सकेंगे। आवेदन पंचायत स्तर से ही तैयार होगा, लेकिन यह सब सीधे मोबाइल ऐप से होगा। इससे स्कीम के संचालन में भी सुविधा होगी। बता दें, पशुपालन विभाग के निदेशक शशि प्रकाश झा के अनुसार जल्द ही यह ऐप तैयार हो जाएगा। Jharkhand में पीएम गति शक्ति योजना के लिए बनेगा मास्टर प्लान। पीएम गति शक्ति योजना का स्टेट मास्टर प्लान तैयार करने के लिए राज्य सरकार जल्द ही किसी कंसल्टेंसी कंपनी को नियुक्त करेगी। इसके जरिए पूरे राज्य की यातायात व्यवस्था का सर्वे किया जाएगा और उसके बाद मास्टर प्लान तैयार होगा। बता दें, इसमें इकोनॉमी जोन, औद्योगिक इलाकों और व्यापारिक मार्गों को जोड़ने वाली परिवहन व लॉजिस्टिक सेवाओं पर खास फोकस होगा। इसके तहत Jharkhand से होकर गुजर रहे ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के एक सौ छियानवे किलोमीटर से भी कनेक्ट करने की योजना बनेगी। बता दें, 15 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री ने इस योजना की घोषणा की थी। पीएम गति शक्ति योजना में ग्यारह औद्योगिक कॉरिडोर और दो डिफेंस कॉरिडोर के बीच इंटरकनेक्टिविटी की बात की गई है।
देवघर में 4500 से ज़्यादा ई रिक्शा चल रही बिना रजिस्ट्रेशन। देवघर की सड़कों पर 5000 से अधिक ई रिक्शा का परिचालन हो रहा है। बता दें, जिला परिवहन कार्यालय देवघर के आंकड़ों पर गौर करें तो चार सौ सतासी ई रिक्शा का ही रजिस्ट्रेशन हो पाया है, यानी करीब 4500 ई रिक्शा अभी बगैर किसी रजिस्ट्रेशन के ही सड़कों पर दौड़ रही है। आंकड़ों पर गौर करें तो ई रिक्शा की कीमत एक से एक पॉइंट दो पाँच लाख रुपए की है। प्रति ई रिक्शा के निबंधन पर नौ हज़ार से दस हज़ार रुपये खर्च आता है। Jharkhand पुलिस एसोसिएशन अपनी मांग को लेकर सीएम को पत्र लिखकर दी आंदोलन की चेतावनी। Jharkhand पुलिस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को तीन अलग अलग पत्र लिखकर अपनी लंबित मांगों से अवगत कराया है। एसोसिएशन अपनी मांगों पर अड़ा हुआ है। एसोसिएशन की मांगों से सीमित विभागीय प्रतियोगिता परीक्षा के अधिसूचित नियमावली को समाप्त करना, सातवें वेतन आयोग की अनुशंसा के अनुसार भत्ता देना व 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश लागू करना शामिल है। बता दें, एसोसिएशन ने अपने पत्र में बताया है कि सीमित विभागीय प्रतियोगिता परीक्षा के अधिसूचित नियमावली के समाप्त नहीं होने से सहायक अवर निरीक्षक कोटि के पदाधिकारियों की प्रोन्नति नहीं हो पा रही है। इस नियमावली के समाप्ति से Jharkhand पर कोई वित्तीय भार नहीं पड़ेगा। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि मोबाइल क्लास से बच्चों को लाभ मिलेगा या नहीं, या फिर बच्चों के लिए स्कूल खोल देना चाहिए। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.